Hello guys, मेरा नाम है नमन और आप देख रहे हैं Andrew White तो यहाँ पे हमारे Redmi Note 8 Pro device में MIUI 11 update आने के बाद एक दूसरा stable update आ चुका है रोल होना शुरू हो चुका है तो most probably आपको मिल जाएगा बहुत जल्द आपको यह update देखने को मिल सकता है कुछ fixes किये गये हैं जो की bugs थे MIUI 11 आने के बाद हना कि कुछ bugs ऐसे भी हैं जो की अभी भी fix नहीं किये गये हैं इस device में और कुछ ऐसे features हैं जो की इन्हें देने चाहिए थे अभी तक वो इसमें नहीं दिये गये हैं तो इन ही सब के बारे में आज बात करेंगे सुड़े में तो अगर आपको वीडियो अच्छा लग जाए तो लोको लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा आपको notification setting open करने में दिक्तत होती थी तो वूसे fix कर दिया है हलाकि मैं second space युजन ही करता हूँ तो मुझे इस बग के बारे में ज्यादा पता भी नहीं है और एक fix किया गया है couldn't open the notification set in some cases तो इसे भी fix किया गया है और साथ में ये वाला जो bug है images overlapped in scrolling screenshots तो ये वाला बग मैंने भी face किया था scrolling screenshot जब capture करते थे तो कई बार वहाँ पर वो image overlap करती थी तो ये भी bug मैंने notice किया था तो ये ही कुछ fixes इसमें आपको देखने को मिलते हैं और साथ में आपको number का security patch level देखने को मिल जाता है तो मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूंगा चलते हैं इसकी settings में about phone में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 11.2.19 का यहाँ कि number का आपको security patch level देखने को मिल जाता है MIUI 11.0.3.0 stable update में अब बात करते हैं जो चीजें इसमें अभी भी नहीं आई है तो सबसे पहली बात कि इसमें जो cast वाला feature था वो अभी भी work नहीं कर रहा है MIUI 11 आने के बाद cast वाला feature जादा था devices में mostly devices में जिन में MIUI 11 का update आचुका है वहाँ पे देखने को नहीं मिलता work ही नहीं करता है और खास करके MI TV के साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं यह पता नहीं कौन से TV यहाँ पे detect करके ला रहा है लेकिन MI TV इसको बिल्कुल भी detect नहीं करता है मेरे घर में भी MI TV 4X लगी हुई है लेकिन यह उससे detect नहीं करता है और मेरे घर में Amazon Fire TV है तो उससे यह detect कर लेता है उसमें cast हो जाता है लेकिन MI TVs में cast नहीं हो रहा है और यह issue मेंने अपने Redmi K20 Pro, Redmi Note 8 Pro, Poco F1 device सभी में face किया है कि मेरी जो MI TV 4X है उसको कोई भी device MIUI 11 update आने के बाद detect नहीं करता है कोई भी चीज हम cast नहीं कर सकते है हाला कि आप app के अंदर, किसी specific app के अंदर जाके जब cast feature को enable करेंगे, cast करेंगे तो वहाँ से cast जाता है लेकिन device की screen cast नहीं हो पा रही है तो इससे अभी तक fix नहीं किया है अब देखें, Xiaomi इसे कब fix करता है या नहीं करता है साथ में, एक और चीज यहाँ पे इस device में अभी भी आपको AR core का support नहीं दिया गया है हाना कि यह AR core का certification Google प्रोइड करता है लेकिन बहुत सारे ऐसे devices हैं जो कि out of the box AR core certification के साथ हाते हैं आपको इस तरह से यहाँ आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पे Amazon Prime वीडियो और Netflix के उपर अभी भी आप इस तरह से यहाँ आप इस तरह से यहाँ पर आता है में full HD content को stream नहीं कर सकते हैं यहाँ पर मैं दिखा जाता हूँ settings में streaming quality बेश्ट देख सकते हैं 0.46 GB पर आ रहे हैं तो यहाँ पर इस device के launch के 2-3 महिने हो चुके हैं तकरीबन और यहाँ पर अभी भी इस में full HD या फिर HD content हम stream नहीं कर पा रहे हैं OTT platforms के उपर जो की मेरे लिए काफी disappointing बात रही है डिवाइस की display काफी बढ़िया है यहाँ पर डिवाइस की display काफी बढ़िया है यहाँ पर आपको wide one 11 certification भी मिल जाता है लेकिन Xiaomi अपने devices को OTT platforms के उपर whitelist नहीं कर आ पा रहे हैं अब ऐसा क्यों है मुझे नहीं समझ में आ रहा है यहाँ पर 19,000 रुपए की price में जो devices आज के time पर आ रहे हैं वो whitelist है ज्यादा तर OTT platforms के उपर at least Netflix Amazon पे तो whitelist ही है जैसे की Realme X2 device भी मैं use कर रहा हूं तो उसमें भी Netflix Amazon Prime Full HD में चल जाता है कोई दिक्कत नहीं होती और Vivo का U20 जो device है उसमें भी Full HD content हम stream कर पाते हैं इसके उपर तो वैस रड़्मी नोटेट प्रोडवाइस में यह 11.0.3.0 का अपडेट स्टेबल अपडेट पाने के बाद मैंने कुछ यही चेंजेस नोटिस किये और कुछ भी और कुछ भी और कुछ नहीं हुआ है जो चीजें वहां पर बताएगी है हो सकता है वो फिक्स टाइट पहर लीजिए क्योंकि रेडवी नोटेट प्रोडवाइस रेलेटेड आपको वीडियोस हमेशा मिलती रहें गी और भी बहुत सारे डियोस रेलेटेड वीडियोस मिलती रहें तो चैनल सब्स्क्राइब करना बेल आग अकम कूल मत भूलें तांक्क पर अचिन इड मिलते हैं नेक्स वीडियो में